जय हिंद, नमस्कार, स्वागत है आज की क्लास में। आज हम लोग ratio एंड Praportion से रिलेटेड, आज स्पेशली हम ratio की बात करेंगे। तो ratio में जो आपके क्वेश्चंस हैं उनका हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं। इस वीडियो को आप ध्यान से सुनिएगा और समझिएगा। ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। जितने भी लेटेस्ट अभी एग्जाम होने वाले हों, वो चाहे railway ntpc हो, ग्रुप डी हो, यूपी lekhpal हो और उत्तर प्रदेश पुलिस हो या आने वाली आपकी सुपर टीटी की भर्ती हो, हर प्रकार के जो वनडे एग्जाम्स हैं, वनडे एग्जाम्स के लिए जो स्पेशली ये क्लास चलाई जा रही है। तो आप ध्यान से अगर इस क्लास को देखते हैं और समझते हैं तो किसी भी प्रकार का जो वनडे एग्जाम्स है आपका, उसमें कोई आपको दिक्कत आने वाली नहीं है। मैं चुन चुन करके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और इंपॉर्टेंट हर प्रकार का जो इंपॉर्टेंट आपका कंसेप्ट है, ट्रिक है, वो बारी बारी से यहाँ पर सवाल के माध्यम से आपको करा रहा हूँ। ठीक है, वीडियो को आप लाइक भी करिए और अपने दोस्तों में जिनको इस चीज़ की रिक्वायरमेंट है उनको आप शेयर जरूर करें और हमारी आप सहायता करें। हम इस चैनल को थोड़ा सा बढ़ाना चाहते हैं और आप लोगों का सहयोग बहुत ही ज़रूरी है। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगती है और आपके लिए यूजफुल है तो आप अपने फ्रेंड्स सर्किल में इसको शेयर करिए, लाइक करिए और चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब कर लीजिए। हम इसी तरह से ऐसे महत्वपूर्ण सवालों को आपको बताते रहेंगे। तो आइए ध्यान दीजिएगा, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट सवाल है और बहुत ही कम समय में हम इनको सिखाने और लगाने का आपको प्रयास करेंगे। देखिएगा ध्यान से, ए अनुपात बी बराबर सी अनुपात डी बराबर ई अनुपात एफ बराबर एक अनुपात दो हो तो तीन ए प्लस पाँच सी प्लस सात ई अनुपात तीन बी पाँच डी प्लस सेवन एफ का ratio बताना है, राइट। इसका मतलब अगर आप ध्यान से यहां पर देख लें तो इसको आप ऐसे लिख सकते हो, ए बटे बी बराबर सी बटे डी बराबर ई बटे एफ इज इक्वल टू क्या, वन अपान टू। तो आप अगर ध्यान से देखेंगे यहां पर ए सी और ई की वैल्यू कितनी है, वन, और बी डी एफ की वैल्यू कितनी, ratio कितना है, टू। तो जहां पर ए सी ई है वहां पर वन पुट करेंगे और जहां पर बी डी एफ है वहां पर कितना पुट करेंगे, वैल्यू टू पुट करेंगे। तो आप यहां आइए, तो यहां आप देख रहे होंगे ए बी सॉरी ए सी और ई है, इसका मतलब तीन ए सी ई की वैल्यू कितनी, वन, तो तीन गुणे एक तीन प्लस ए का मान के सी का मान भी एक है तो पांच प्लस और ई की ई का मान भी कितना वन है, तो यहां पर कितना आ जाएगा सेवन, राइट। अब यहां आएंगे ध्यान से, यहां देखेंगे बी डी और एफ, बी डी एफ का ratio कितना है टू, तो इसमें सभी से टू से आपको इंटू करना होगा, यानी प्रत्येक टर्म में टू से मल्टीप्लाई करना होगा, राइट। तो आइए, तो तीन दूनी कितना हो जाएगा छः प्लस पांच दूनी कितना दस प्लस सात दूनी कितना चौदह। तो आप ध्यान दीजिएगा पांच तीन आठ सात कितना हुआ पंद्रह, और यहाँ पर कितना, चूंकि दो गुना हुआ है तो आप अगर यहाँ पर ध्यान से देखें बीस दस कितना हो गया तीस, तो यहाँ से आंसर कितना आ जाएगा वन इज टू कितना टू, पंद्रह से इसको दो बार आपने काट दिया तो एक अनुपात कितना आ गया दो आ गया। इस सवाल मैंने आपको डिटेल में समझाया, लेकिन इस सवाल को आप इस तरह से भी कर सकते थे। जब भी ऐसा सवाल आप डायरेक्ट कर सकते हैं। आप देख रहे होंगे यहां पर ए सी ई, तो ए सी ई वन ratio है और B D F, B D F, और आप देख रहे हैं तीन पांच सात, तीन पांच सात, यहां पर भी थ्री फाइव सेवन कांस्टेंट है और यहां पर भी थ्री फाइव सेवन कांस्टेंट है। इसका मतलब इस पूरे प्रोसेस को कोई करने की जरूरत आपको नहीं थी, आप डायरेक्ट सॉल्व कर सकते। क्यों? थ्री थ्री यहां पर भी है, फाइव यहां पर भी, सेवन यहां पर है, थ्री यहां पर भी, फाइव यहां पर, सेवन यहां पर भी। अब ए सी ई का वन ratio, ए सी ई का वन ratio है और बी डी एफ का ratio कितना है, बी डी एफ का ratio कितना है टू। तो डायरेक्ट आपका आंसर आता है वन बाई टू, इसको आप लिख सकते हैं वन ratio कितना टू, राइट। तो डिटेल में भी आपको समझाया गया और इस तरह के सवालों को आप डायरेक्ट करने के लिए भी तैयार रहेंगे अगर ऐसा कोई सवाल आता है तो, राइट। अब आइए क्वेश्चन नंबर टू पे चलते हैं। तो ए अनुपात बी अनुपात सी बराबर कितना है two is to three is to four हो तथा two A minus three B plus four C equal to कितना है थर्टी थ्री हो तो सी का मान बताना है। बहुत ही बढ़िया सवाल है, ध्यान दीजिएगा। ए का ratio टू, बी का ratio थ्री और सी का ratio कितना है फोर। इसका मतलब हम यहां पर इस ratio को यहां पर पुट कर सकते हैं, ये टोटल ratio आ जाएगा। तो टू यहां पर आप पुट करेंगे, ए का मान कितना है टू, तो दो दूनी कितना होता है चार, माइनस बी का ratio कितना है, हाँ बी का ratio कितना है थ्री, तो तीन थ्रू कितना हो जाएगा नौ, प्लस और सी का ratio कितना है चार, तो चार चौक कितना हो जाएगा सोलह, ए कितना है तैंतीस। ध्यान दीजिएगा ये ratio है, यहाँ पर आप इसको ना, इसको आप ratio मान लीजिए, ratio है ये, क्या है ये ratio है। तो आप ध्यान दीजिएगा सोलह चार बीस, बीस से नौ गया कितना ग्यारह, ग्यारह ratio, ग्यारह अनुपात, ग्यारह ratio बराबर कितना हो गया थर्टी थ्री। तो वन ratio यानी एक अनुपात कितना हो गया, ग्यारह से आपने काट दिया इसको कितनी बार तीन बार, तो एक ratio का मान यहां से कितना आ गया तीन, राइट। तो एक ratio का मान यहां से तीन आ चुका है। अब आप समझिए सी का मान पूछा है आपसे, तो सी यहां पर कितना है सी, सी कितना ratio था सी बराबर, तो सी का ratio कितना था फोर, लेकिन आपने ध्यान दिया यहां पर वन ratio की वैल्यू कितनी है थ्री, तो थ्री से इधर क्या कर दिया आपने मल्टीप्लाई कर दिया, तो फोर थ्री जा कितना होता है ट्वेल्व होता है, राइट। समझ में आ गई बात आपको।
तो मैंने क्या किया, इस वैल्यू को यहाँ पुट कर पुट कर लिया। ये टोटल आया था ग्यारह, चूंकि ये ratio मान लेंगे इसको, ठीक है, डायरेक्ट लग जाएगा, नहीं तो फिर बहुत लेंदी हो जाएगा। तो ग्यारह ratio की वैल्यू तैंतीस है, तो वन ratio इक्वल टू कितना आ जाएगा, थ्री। सी का मान बताना था, सी का ratio कितना है फोर, और वन ratio की वैल्यू थ्री थी, तो फोर इंटू थ्री कितना होगा, ट्वेल्व, राइट। आइए क्वेश्चन नंबर थर्ड पे आते हैं। बहुत ही बढ़िया सवाल है, बहुत ही जबरदस्त सवाल है। इस सवाल को मैं सेकंड्स में करना आपको सिखा रहा हूं, सेकंड्स में कर लेंगे अगर ऐसा सवाल आता है आपको। ध्यान दीजिएगा। एक बात बताइए, यहां पर कितने लोग हैं, A plus B plus C बराबर कितना है, वन है, और A B plus B C plus C A बराबर एक बटे तीन, तो ए अनुपात बी अनुपात सी बताओ। ऐसा कभी भी सवाल आए, ऐसा कभी भी सवाल आए, ध्यान दीजिएगा, ऐसा कभी भी सवाल आए, इसका आंसर बराबर आता है। कितना आएगा आंसर इसका, ऑलवेज कितना आएगा, बराबर आंसर आएगा, सदैव बराबर आएगा, सदैव बराबर आएगा। तीनों क्या आएंगे, बराबर आएंगे। आंख बंद करके आप लगा सकते हैं। अब समझिएगा कैसे ऐसा क्यों हो रहा है, सुनिएगा ध्यान से। A plus B plus C बराबर कितना होता है, एक होता है। A plus B plus C बराबर कितना होता है, एक होता है। अब आप ये बताइए, अगर तीनों का योग एक है, भाई तीन अगर भाई हैं और उनके पास एक प्लॉट है, तो उसको डिवाइड कैसे करोगे, तीन से डिवाइड करोगे ना, तो इसका मतलब आप ये कह सकते हैं A plus B plus C बराबर एक है, तो ए का मान आएगा एक बटे तीन, सेम वे में बी का ratio भी कितना आएगा एक बटे तीन, और सी का ratio भी कितना आएगा वन बाई थ्री। ठीक है, ये सिंपल बात है भाई, एक प्लॉट है, तीन लोगों में बांटना है तो वन बाई थ्री हो जाएगा, सबको वन बाई थ्री मिलेगा। और अगर सबको वन बाई थ्री आया है तो ए अनुपात बी अनुपात सी बराबर कितना, एक बटे तीन अनुपात एक बटे तीन अनुपात एक बटे तीन अनुपात, तो काट दो, तो सबका अनुपात ratio कितना आएगा, one is to one is to कितना, वन। राइट। अब आप सोच रहे होंगे सर इसको तो आपने सेटिस्फाइड नहीं किया, ये ये ऑलरेडी ना ऑटोमेटिक सेटिस्फाइड हो रहा होगा। आप चेक कर लीजिए, ए बी का मान आप पुट करिए यहां पर, तो ए का ratio कितना है एक बटे तीन, फिर ए बी एक बटे तीन ratio, फिर बी सी, तो आप डायरेक्ट रखो ना एक बटे तीन, एक बटे तीन मतलब एक बटे कितना नौ, और यहां ध्यान दो सी ए यानी ये भी एक बटे कितना होगा नौ, ये भी तो एक बटे नौ है। इसका बताओ एक बटे नौ प्लस एक बटे नौ प्लस एक बटे कितना नौ। अब आप ऐड करिएगा, जरा ध्यान दीजिएगा, ऐड करिएगा तो नीचे नौ आया, सभी का हर कितना है नौ नौ, वन टू थ्री, तीन से काट दो तो एक बटे कितना आ गया तीन। सेटिस्फाइड हो रहा है यहाँ पर, वन बाई थ्री क्या हो रहा है, सेटिस्फाइड हो रहा है। इसलिए कभी भी ऐसा सवाल आएगा तो ए अनुपात बी अनुपात सी का मान कितना आएगा, बराबर आएगा। इसलिए हमारा राइट आंसर क्या है, ठीक, बात क्लियर होगी। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये सवाल हैं। अगर ये सवाल आते हैं एग्जाम में तो दिमाग वहाँ पर काम नहीं करता है अगर आपने पहले से इन सवालों को सॉल्व नहीं किया है। क्लियर है? तो इन सवालों को आप देखिए एक बार। अब ये क्वेश्चन नंबर कितने हो गए यहाँ पर? थ्री। तो अब ये आपका क्वेश्चन नंबर फोर आ रहा है, तो आप देखेंगे कौन सा क्वेश्चन नंबर फोर ये आपके सामने है। तो आइए, क्वेश्चन नंबर आपके लिए चौथा है, ये चौथा क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन है आपके लिए पांचवा। आइए स्टार्ट करते हैं। बहुत ही बेहतरीन सवाल है, आप ध्यान दीजिएगा, आप ओरल कर सकते हैं। ए बी दो बटे नौ और एक बटे तीन, और यहाँ पर बी सी दो बटे सात, पाँच बटे चौदह, सी डी तीन बटे पाँच, सात बटे दस। आप ध्यान दीजिएगा तो तीन से आप इसको काट सकते हैं, तीन से नौ को तीन बार काट सकते हो, और ये तीन इधर गुणा हो जाएगा। तो आप अगर यहाँ पर अगर आप ध्यान दें तो ए अनुपात बी बराबर कितना हो जाएगा, तीन इधर तीन से नौ तीन बार काटा, तीन इधर चला जाएगा, तो बचेगा कितना, दो अनुपात तीन, राइट। अब आइए यहाँ पर बी अनुपात सी देखो कितना आएगा, तो आप सात से काट दो दो बार, सात दूनी चौदह और दो दूनी चार, तो ये कितना आएगा, चार अनुपात कितना, पाँच, राइट। इधर देखेंगे ध्यान से, पाँच से इसको काटो दो बार, पाँच दूनी कितना होता है दस, पाँच दूनी दस, और दो से इधर गुणा करोगे दो तिया कितना होगा छः, तो दो तिया छः और अनुपात कितना हुआ सात, तो ये आ गया कितना, सी अनुपात क्या आ गया टी। और कल आपको बताया गया था कि ए बी सी डी कैसे आता है। ए बी सी डी निकालना आपके लिए बहुत आसान है। ए अनुपात बी अनुपात सी अनुपात डी। कल की वीडियो में हमने ये सारी चीज़ें आपको सिखा रखी हैं बहुत ही अच्छी तरीके से। अगर आपने वीडियो नहीं देखा है तो तुरंत जाइए आप उस वीडियो को देखिए, ठीक है। पहले ए कैसे आता है, तो चार दूनी आठ संग कितना अड़तालीस, इधर तो ए आ जाएगा पूरा पूरा इधर क्या आ जाएगा, ए आपका आ जाएगा पूरा ए आ जाएगा। इधर से बता रहा हूँ, इस पेन से चेंज करता हूँ, पेन चेंज, पेन चेंज कर रहा हूँ। छः चौक चौबीस दूनी कितना अड़तालीस, और इधर इधर गुणा करेंगे डी आ जाएगा, तो सात पचे पैंतीस इधर है ना, पाँच तिया पंद्रह सती एक सौ पाँच। अब ध्यान दीजिएगा, आपको बी निकालना है तो बी कहाँ ये है, तो तीन चौको बारह और बारह छंग कहाँ बहत्तर, तो बारह आ गया, बहत्तर आ गया, बी आ गया। अब सी निकालना है तो सी के लिए क्या बताया था, पाँच छक्का कितना तीस, और तीस तिया कितना नब्बे। बस इसको आप सॉल्व कर दीजिए, यहाँ से काट दीजिएगा, तो ये आप कर लीजिए। तो ये किसी से कटेगा क्या भाई, ये किससे कट रहा है, तीन से कट जाएगा ये, सोलह चौबीस और ये आ जाएगा आपका आंसर। तीन से कट गया तो आंसर कितना आ गया, सोलह चौबीस तीस कितना आ गया, पैंतीस, राइट। चलिए, तो बहुत ही सिंपल है ये सवाल। इसमें दो कंसेप्ट हैं, एक तो यहाँ पर थोड़ा सा सिंप्लीफाइड करना पड़ रहा है हमको, और दूसरा ये तरीका है ratio, यानी अनुपातों का एकीकरण जो हमने कल की वीडियो में आपको सिखाया और समझाया था, राइट। अब यहाँ पर आप आइए तो यहाँ पर ध्यान देने, ए अनुपात बी बराबर, तो दो से काट दीजिए चार बार, तो चार अकम चार, यानी चार अनुपात कितना आ जाएगा तीन, राइट। तीन से काटेंगे इसको थ्री टाइम, तो तीन से इधर गुणा हो जाएगा, तो बी सी कितना आएगा, थ्री वन जा थ्री, थ्री ratio फाइव। यहाँ ये इसको दो से काटिएगा, दो दो चार, दो तिया, अब दो पाँच कितना होता है दस, तो सी डी, यहाँ पर सी डी ऐसे लिख लो, ठीक है। तो सी डी कितना आ जाएगा भाई, टू फाइव जा कितना टेन, और थ्री थ्री जा कितना आ जाएगा नाइन, राइट। बस अब आप करिएगा ए अनुपात बी अनुपात सी अनुपात डी, तो चार तिया बारह, बारह धाम एक सौ बीस, तो यहाँ कितना आ गया ये एक सौ बीस, राइट, एक सौ बीस हो गया, चार तिया बारह, ठीक है। चलो मैं इधर लिख दे रहा हूँ, इधर हो सकता है विजुअल सही से ना हो तो इधर लिख दे रहा हूँ ए अनुपात बी अनुपात सी, इधर लिख दे रहा हूँ। तो चार तिया बारह धाम कितना होता है एक सौ बीस। यहाँ ये लास्ट डी वाला निकालिए, पाँच तिया पंद्रह, पंद्रह नौ एक सौ पैंतीस। अब ध्यान दीजिएगा सी कैसे निकालेंगे आप, सी बताइए, तीन तुरु कितना नौ, और नौ दाम कितना होता है नब्बे। अब सी निकालिएगा, पाँच दाम कितना पचास, और पचास है, और पचास तिया कितना डेढ़ सौ। क्लियर है, बात समझ में आ गई आपको, ऐसे आराम से निकाल सकते हैं। अब ध्यान दीजिएगा, अब यहां पर 120 है भाई, 120 है। अब आपको काटना है इसको, किस नंबर से आप काटोगे, तो आप देखो अगर यहाँ पर आप ऑप्शन की भी थोड़ा मदद ले सकते हैं, यानी ऑप्शन आपके ऐसे आने चाहिए। तो आप देखो क्या कॉमन है, पाँच, पाँच से सारे कट रहे होंगे, अच्छा ठीक है पाँच सारे कट रहे हैं, आ, तीन से भी कट रहे हैं, तो पाँच और तीन दोनों से कट रहे हैं, नहीं पंद्रह से कट रहा है, तो यानी पंद्रह से इसको काट दीजिए, तो पंद्रह अट्ठे कितना होता है एक सौ बीस, पंद्रह छक्का नब्बे, पंद्रह दहम डेढ़ सौ, और पंद्रह नौ ये एक सौ पैंतीस। तो हमारा आंसर कितना हो जाए आठ अनुपात छः अनुपात दस अनुपात नौ। तो कौन सा आंसर होगा आठ अनुपात छः अनुपात दस अनुपात नौ।
आशा करते हैं ये क्लास आपको बहुत ही बढ़िया लगी होगी। कहीं पर कोई दिक्कत है तो आप कमेंट करिएगा, वीडियो को आप पूरा देखिए। मैं दोबारा से आपसे <clears throat> अपील कर रहा हूँ कि अगर ये वीडियो अच्छी लगती है तो आप हमारा साथ दें और इस चैनल को ग्रो करने में हमारी मदद करें। और जिन भी लोगों को कम से कम एक लोगों को तो आप इस वीडियो को ज़रूरी शेयर करें और आप अच्छे से नोट्स बनाएं अपने प्रॉपर तरीके से, क्योंकि आपको रेगुलर क्लासेस मिल रही हैं। तो अगर आप रोज़ 20 मिनट आप हमारे साथ पढ़ते हैं तो आने वाले 3-4 महीने में आप देखेंगे कि एक अच्छा नोट्स आपका प्रिपेयर हो चुका होगा। ठीक है, देखिए बूंद बूंद से घड़ा भरता है, आप जानते हैं। तो एक दिन आपको नहीं पढ़ना है, रोज़ पढ़ना है, है ना। एक दिन में आपकी तैयारी नहीं होगी, दो दिन में आपकी तैयारी नहीं होगी, एक महीने में तैयारी नहीं होगी आपकी। तो एग्जाम कब होगा उसकी आप टेंशन मत करिए, आप रोज़ पढ़ते रहिए। और जो भी आपके लेटेस्ट एग्जाम होने वाले हैं वो एग्जाम ओरिएंटेड हम मटेरियल आपके लिए लेकर के आ रहे हैं। ठीक है, हर बार की तरह वीडियो देखने के लिए, लाइक करने के लिए, सब्सक्राइब करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। ठीक है, okay, bye bye, take care, जय हिंद, जय भारत।